नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मधुलिका, आप सबका स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube चैनल जिसका नाम है Madhulika up rbl। और मैंने आज लगाई बड़ी सी बिंदी, तो कैसी लगाई कमेंट करके ज़रूर बताएं। दरअसल क्या हुआ, मुझे बनाना था गाने वाला वीडियो, तो मैं गई और मतलब कंघी उंघी करने, तो मुझे बिंदी नहीं छोटी दिख रही थी, मुझे यही बड़ी मिली, तो मैंने कहा चलो यही लगाती हूँ। तो चलिए दोस्तों, आज बताती हूँ कुछ आगे की कहानी। आप लोगों के बहुत ज़्यादा कमेंट थे, तो मैंने कहा चलो आप लोगों के साथ शेयर करना भी जायज़ बनता है। तो दोस्तों आप लोगों से बता दें कि कभी-कभी जो हम सोचते हैं वो होता नहीं, और जो हम चाहते हैं कि ये ऐसा हो जाए वो कभी नहीं होता। ज़िंदगी हमेशा उल्टी रहती। शादी के पहले सब अच्छा लगता है, सब कुछ सही रहता है, मगर जब शादी हो जाती तो बर्बादी हो जाती है। ये शायद दोनों तरफ होती है, मगर जितना फ्रीडम लड़कों को रहता है उतना कभी लड़कियों को नहीं, ना शादी के पहले और ना ही शादी के बाद। आप लोग अगर मेरी इस बात से सहमत हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों आज की बात ये करते हैं, जैसे उस दिन मैंने बताया था कि आगे की कहानी क्या हुआ। दोस्तों रो रो के जिसकी ज़िंदगी उगड़, उजड़ गई हो, रो रो के उसका बुरा हाल हो, तो उसकी ज़िंदगी में क्या कभी खुशी आ सकती है? कभी नहीं आ सकती, कभी भी नहीं। और देखो एक, एक लड़की ही ऐसी होती है, एक हिंदुस्तान में ही कहा गया कि ऐसा है कि अगर लड़कियों ने एक बार शादी किसी से कर ली तो ज़िंदगी भर जीने और मरने की कसम खाती हैं, बल्कि और अदरवाइज़ कंट्री में ऐसा नहीं होता। मगर यहाँ भी जो लड़के लोग हैं उनकी, उनकी कंडीशन वही जैसी हो गई। सब वेस्ट इंडीज़ अपने कल्चर लाना चाहते हैं, सभी लोगों का मतलब जैसे इंडिया और इंग्लैंड है और अमेरिका है, जहाँ मतलब अदरवाइज़ कंट्री में ऐसा होता, वही अपने कंट्री में अपने ऊपर जीवन के ऊपर उत-, उतारते हैं। एक हिंदुस्तान में ऐसा है कि जब एक बार शादी हो जाती तो जन्मों जन्मों तक साथ रहता, मगर वहाँ चार साल की शादी फिर उतार के फेंक दिए, फिर चार साल किए फिर वो उनके साथ, वो उनके साथ। तो दोस्तों एक लड़की ही ऐसी होती है जो पूरी ज़िंदगी बैठ के इंतज़ार करती, मगर एक लड़का कभी नहीं कर सकता। अब चाहे ले लो किसी की, आ, किसी की जैसे पत्नी नहीं है तो पति साल भर भी नहीं इंतज़ार करते, और पत्नियां कहो पूरी ज़िंदगी निकाल दे सिर्फ एक ही आदमी के। तो एक इंसान ऐसा है जो दूसरी शादी कर लिया, शादी किया, बच्चे, बच्चा एक हो जाने के बावजूद भी उसने छोड़ दिया। तो दोस्तों सास जी के क्या है कि सास जी कहती है मेरा बेटा, मुझे बेटा नहीं चाहिए, यानी जो बेटा हुआ है पोता, पोता नहीं चाहिए, क्योंकि पोता अगर वहां जाएगा तो उसको हक मिलेगा ना, उस प्रॉपर्टी में उसको हक मिलेगा, तो हक तो वो दिलाना नहीं चाहती। अगर हक दिलाना चाहती तो आज ये ना करती। अगर वो चाहती तो जिसको अपने पोते से प्यार होता तो समझा बुझा के दुलार से रख लेती, मगर नहीं, उनको तो समझाना बुझाना दुलार करना है ही नहीं, उनको तो सिर्फ और सिर्फ अपनी पड़ी है, अपने बच्चे की। क्योंकि सास तो चाहती नहीं थी ना कि बहू बन के आए। सास कहती है कि एक नीच कास्ट की बहू होती तो मैं ले आती, मगर इसको नहीं लाऊंगी। उसमें क्या खराबी है, क्या खराबी है? तुम्हारे लड़के ने पसंद किया ना, जब तुम्हारे लड़के ने पसंद किया तो उसमें क्या खराबी हो सकती है, तुम ही बताओ। और फिर जब तीन चार साल जब वो लड़के के साथ में थी और वहां से तुम्हें पैसे भेजती थी, बहुत अच्छी बहुरिया मिली, बहुत है, वो कमाती थी उस समय, जॉब भी करती थी, जॉब करती थी, पैसे भेजती थी, ये बंदी अपना खुश थी। वो देवर को शॉपिंग करा रही, ननद को शॉपिंग करा रही, तब वो ठीक थी। मगर जब आज वो जब उसके बच्चा हो गया, लड़का हुआ, सोची कि वो हकदार हो गया, तो हक तो ऐसे भी मिलेगा। बाप का नाम तो वही है, बाप का नाम तो नहीं बदला ना। मगर यहाँ जो सास ससुर हैं ये सब चाहते हैं कि बाप का नाम बदल जाए, मगर आज भी वो बैठी, आज चार साल शादी की और चार साल ही आठ साल हो रहे, मगर फिर भी इंतजार में बैठी कि आएंगे आएंगे ले जाएंगे, आएंगे आएंगे ले जाएंगे। मगर वो इंसान इतना गंदा और इतना कमीना निकला कि वो दूसरी शादी कर लिया और कह सुनने को आ रहा शादी किया और प्रूफ भी है, मगर वो ये, वो ये चाह रहा है कि, और दोस्तों बच्चे बाहर खेल रहे हैं, प्लीज़ आप लोग इग्नोर कीजिएगा। और वो ये चाह रहा है कि, कि मतलब हमें जो है, हमें मतलब शादी भी दूसरी हमारी है और इनको बताएंगे और सबसे बताता है कि ये मेरी ऐसी है वैसी है। तो आप ही लोग कमेंट करके बताइएगा दोस्तों, कितनी, कितने ज़्यादा कोई परेशान है। हाँ, परेशान करने की एक हद होती ना, उसको इतना ज़्यादा परेशान, एक छोटा सा बच्चा है। जब उस दिन जब पेशी हुई, पेशी में जब बात हुई थी तो जो वहाँ के जज साहब हैं उन्होंने ऑर्डर दिया कि जाओ अपनी बीबी है तुम्हारी, बीबी को ले जाओ साथ घुमाओ।
बच्चे को गोदी में उठाओ जबरदस्ती। वहां पे जो जज साहब थे वो बच्चे को जबरदस्ती गोदी में उठाते हैं, जाओ इनको घुमाओ फिराओ कुछ खिलाओ ताकि वो बच्चा को तो लगे। मगर जब बच्चा रो रहा था खड़े, उसने आइसक्रीम तो लेके दे दिया क्योंकि छोटा बच्चा है, आइसक्रीम रो के लेके दे दिया। जब बच्चा रोने लगा उसको छू नहीं रहा था, बल्कि तुम्हारा ही खून है, जब तुम्हारा खून क्यों नहीं छू रहे हो, छूना चाहिए था ना। फिर उसके बाद जब एक पुलिस वाले ने उससे कहा क्यों नहीं छू रहे हो, वहां के वकीलों ने कहा, तब उसने गोदी में उठाया और आगे जाके वही उसी के अंदर है और आगे जाके उसी बच्चे को वहीं पे उतार देता है। तो इस तन की कहानी है दोस्तों। आप ही लोग बताइए कैसे कोई बर्दाश्त कर सकता, कोई कर सकता है? कोई नहीं कर सकता। तो दोस्तों आप लोगों से बस यही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप लोग इंसाफ दिलाइए उस बंदी। और कौन है वो बहुत जल्दी आप लोगों के कमेंट रहते दिए आप हो। देखो मैंने ये नहीं कहा कि मैं हूँ, मैंने कहा किसी वीडियो में, मैंने तो ये नहीं कहा। मेरी एक फ्रेंड है, वो कौन है उसको बहुत जल्द वीडियो में लाऊंगी और क्या पता फिर मैं ही हूँ। अगर आप लोग सोच रहे हैं तो हो सकता मैं भी हूँ, हो सकता, बल्कि मैंने ये नहीं कहा कि मैं हूँ, मैं हूँ कि मेरी फ्रेंड है कि कौन है, सब कुछ खुलासा इस वीडियो में होगा। मगर आप लोगों को बस इतना है कि आप लोग साथ दीजिएगा। बच्चे को नहीं घुमाता वो इसलिए जाती, कम से कम गुजारा तो दे दो, गुजारा। अरे भाई तुम्हारा बच्चा है तो वो किसके, कौन उसको पालेगा, उस बच्चे को पालने वाला कौन है, पालने वाला कोई और है? चार साल आपने तो बढ़िया साथ में रहे, चार साल निकाल दिए, जब बच्चा हो गया ऐसे क्या खराबी हो गई? घर जब शादी किए थे तब घर वाले नहीं थे, आज घर वालों का रिश्ता दिख रहा, आज बहन का लग रहा कि बहन की कहीं शादी नहीं होगी। अरे अदरवाइज कास्ट में तो पहले भी शादी किए थे ना, तो फिर आज ऐसा क्यों, ऐसा क्या हो गया जो आ, मतलब छोड़ दिए उसको मरने के लिए, रास्ते में वो करने के लिए। अगर आपको लग रहा होगा कि वो ऐसा कुछ कर लेगी कि इस दुनिया से चली जाए, ये करे वो करे, तो एक बीबी ऐसा कर सकती है मगर एक माँ नहीं कर सकती है, ठीक है। ऐसा वो ऐसा कभी नहीं करेगी, कभी भी नहीं करेगी। अगर आज वो है इस दुनिया में तो सिर्फ और सिर्फ अपने माँ बाप के बदौलत। जब नहीं वो था तो फिर क्यों शादी किए थे, क्यों शादी ही ना करते, ना करते शादी, रहते ऐसे पूरी जिंदगी। और फिर जब घर वाले नहीं माने थे उसी समय भूल जाते, उसी समय ये। और फिर शादी करने के बाद लव मैरिज शादी के ऊपर से धोखा दिए दूसरी के साथ, और बोलते हो कि तुम भी कर लो जाके, तुम गंदे हो तो तुम्हारी तरह वो भी गंदी हो जाए, वो गंदी हो जाए।
तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा क्या सही है क्या गलत, इसका फैसला सिर्फ और सिर्फ आप ही कर सकते हो, क्योंकि आप लोगों से ही जानना है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं करती हूँ बंद और कल मिलती हूँ अच्छे से वीडियो में। और दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जैसे मैं कोई नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और दोस्तों ये छोटा सा वीडियो है जो आप लोगों तक मैंने पहुँचाने की कोशिश की, क्योंकि संडे हो या मंडे इतना ज़्यादा काम रहता, टाइम ही नहीं मिलता। आज मैं पूरा दिन बिजी थी, अब मेरे पास टाइम नहीं था कि मैं कुछ कर सकूँ, इसीलिए मैंने कहा कैसे भी करके आप लोगों तक वीडियो पहुंचाना है, इसके लिए मैंने ये वीडियो पहुंचाया। तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं करती बंद, और प्लीज़ आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा क्या सही क्या गलत है, फैसला सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के हाथ में है। तो रखती हूँ वीडियो को, मिलती हूँ कल।